नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह आज भी तीन विषय, pm shri yojana साढ़े तीन सौ वर्षों में शिक्षा सुधार का रोड मैप, दूसरा कृषि सम्मान से कृषि अपमान तक का सफर, और तीसरा येदियुरप्पा जी के सत्यवादी होने के सर्टिफिकेट में हाई कोर्ट का रोड़ा। इन तीनों विषयों पे आपसे चर्चा करें। इससे पहले आपसे एक आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें देनी होगी, और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम एक बार भी आप हमें एक लमसम अमाउंट देके चैनल चलाने में जिससे हमें सुविधा रहे। तो सबसे पहली बात, pm shri yojana साढ़े तीन सौ वर्षों में शिक्षा सुधार का रोड मैप। अभी हमारे प्रधानमंत्री जी ने pm shri yojana का एक ट्वीट के द्वारा इसका शुभारंभ किया, हालांकि इस, इसका कैबिनेट के अप्रूवल हो गया था, और उन्होंने बताया उस ट्वीट के द्वारा कि एक नए युग की शुरुआत है और ये जो शिक्षा का क्षेत्र है इसको बिल्कुल इसका कायाकल्प कर देगा। और ये भी उन्होंने बताया कि एक नया इनिशिएटिव है जो डेवलपमेंट एंड अपग्रेडेशन, उन्होंने कहा था इस, इस ये जो योजना उसके द्वारा जो स्कूल हमारे हैं उसका डेवलपमेंट और अपग्रेडेशन होगा साढ़े चौदह हजार स्कूल अक्रॉस द कंट्री में, और ये समय अगले पांच साल में ये होगा। तो अगर साढ़े चौदह हजार स्कूल पांच साल में होंगे तो मोटे तौर पे दो हजार नौ सौ स्कूल पर ईयर। अब एक चीज तो नहीं समझ में आती है कि प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं नया इनिशिएटिव, वो मैं ये समझ सकता हूं कि दो हज़ार चौदह से पहले का चूंकि सारा कुछ काला था, बहुत खराब था, उसको नहीं पढ़ना चाहिए, वो नेहरू और इंदिरा गांधी और कांग्रेस के उस पर छाप थी, उसको बिल्कुल छूना भी नहीं चाहिए। लेकिन कम से कम दो हज़ार चौदह के बाद की चीजें तो अगर देख लेते तो इस तरह की बात नहीं कहते, क्योंकि आप ही की अभी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस में संसद में, मतलब उस दिन आप भी प्रेजेंट थे, क्योंकि जब बजट हाउस के सामने ले किया जाता है, बजट का भाषण जो होता है तो आप प्रेजेंट थे। एक फरवरी को निर्मला सीतारमन जी ने अपने बजट भाषण में यही स्कीम के बारे में बताया था, और उन्होंने उस समय उसको पंद्रह हजार स्कूल कहा था कि इसके अंतर्गत पंद्रह हजार स्कूल का प्रावधान करने की बात कही थी। एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस में लागू जो अनाउंस हुई योजना, डेढ़ साल बाद वो साढ़े चौदह हजार क्यों कर दिया गया, कम क्यों कर दिया गया, ये तो भाई मतलब आप ही बता, मतलब ये कोई बड़ा गणितज्ञ या कोई वही बता सकता है। अब एक चीज और समझ लीजिए, हिंदुस्तान में, भारत में इस समय कुल स्कूल, एक सियासत डेली है, उसने एक रीसेंट सर्वे अर्वे का था, उसके अनुसार करीब दस लाख बत्तीस हजार स्कूल हैं टोटल। अब अगर आप साढ़े चौदह हजार स्कूल पांच साल में करेंगे तो 2900 स्कूल प्रतिवर्ष, तो सारे स्कूल को सुधारने में, अपग्रेड करने में, वो मतलब जैसा आप कह रहे हैं सब कुछ ठीक करने में कितने वर्ष लगेंगे? 355 वर्ष। तो इसीलिए मैंने कहा कि शायद साढ़े तीन सौ वर्ष की ये योजना है। इस स्कीम के तहत मैं आप थोड़ा स्कीम के बारे में बता दूं। स्कीम के तहत 60% पैसा सेंटर देगा, 40% पैसा स्टेट देगी, लेकिन उसमें एक कंडीशन यह है कि ये उन्हीं स्टेट में लागू होगा जो स्टेट एनईपी को संपूर्णता, न्यू एजुकेशन पॉलिसी को जो अभी आपकी आई है उसको पूरी संपूर्णता से लागू करने के लिए तैयार है। दिक्कत असल में इसमें दो जगह की है, तमिलनाडु और वेस्ट बंगाल की। है क्या कि जो एजुकेशन है वो स्टेट सब्जेक्ट है। अब हर स्टेट अपने हिसाब से उसमें थोड़ा जो भी सिलेबस हो या जो भी, हर एक के बोर्ड अलग अलग हैं। हिंदुस्तान में एक बोर्ड नहीं है, हिंदुस्तान में हर स्टेट के अपने अपने बोर्ड हैं, बाकी एक आईसीएसई सीबीएसई बोर्ड है। तो अगर वो कहीं रद्दबदल होता है तो आप उसको नहीं मानेंगे, आपको एनईपी को इन संपूर्णता में मानना होगा। तो एक तो इसका ये फ्लॉ है। दूसरा ये है कि जो, जो आपका प्लान है उसके अनुसार ये बताया गया, मंत्री जी ने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और धर्मेंद्र प्रधान जी जब इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उनके साथ एक बहुत ही योग्य और हमारे यहाँ के बढ़िया मंत्री जी जो बहुत ही अच्छा भाषण भी देते हैं, अनुराग ठाकुर साहब भी उनके बगल में प्रेजेंट थे। मैं याद इसलिए दिलाता रहता हूँ, ये वही अनुराग ठाकुर हैं जिन्होंने दिल्ली जब इलेक्शन हो रहा था तो इतने वीरतापूर्ण भाषण दिए थे कि वो जो आज तक हिंदुस्तान के आम आदमी को याद है। तो इनका ये कहना था कि दो स्कूल पर ब्लॉक का हमारा टारगेट है। अब एक चीज इसमें यह भी कहा गया है कि इस, इन स्कूल का चयन करते समय बहुत रिगरस असेसमेंट होगा। ये टर्म यूज किया है, रिगरस, कड़ा। और ये योजना केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय में भी दी जा सकती है। तो एक चीज तो ये समझ लें, जो गांव से और जो छोट, मतलब छोटे पिछड़े इलाकों से आ रहे हैं, कि कहीं का भी केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय बाकी स्कूलों से उसका क्वालिटी हर मामले में बेटर रहती है, quality of education also, quality of infrastructure also. तो बाकी अगर आप ये कर रहे हैं तो मुश्किल होगा। अब ये उसमें कह रहे हैं कि 60 पैरामीटर होंगे जिसपे रिगरस असेसमेंट होगा। उन पैरामीटर्स में मतलब एक जो खुद ही उस रिपोर्ट में लिखा है कि उसमें जो दो चीजें इन्होंने कही वो मुझे नहीं, अवेलेबिलिटी ऑफ बिजली और टॉयलेट। मतलब आप ये सोच लीजिए कि एक कोई वो स्कूल जहां पे बिजली नहीं आती है, जहां पे टॉयलेट नहीं है, वो इससे बाहर हो जाएगा। खैर अब अवेलेबिलिटी ऑफ बिजली और वो, वो होगा। दूसरा ये भी बताया गया कि इसमें करीब 18 लाख स्टूडेंट्स को इसको 5 साल में इस, इस जब सारे स्कूल में होगा 18 लाख स्टूडेंट्स को इसका लाभ होगा। मैं आपको एक जल्दी से गणित वो बता दूं गणना। यूपी में पिछले वर्ष दसवीं की परीक्षा सत्ताईस लाख अस्सी हजार लोगों ने दी थी केवल एक क्लास की, और ट्वेल्थ बारहवीं कक्षा की परीक्षा बाईस लाख तीस हजार लोगों ने दी थी। हिंदुस्तान में एस्टिमेटेड करीब 25 करोड़ स्टूडेंट्स हैं स्कूल में, 25 करोड़, और ये 18 लाख को ये योजना जो है वो करेगी। तो इसमें भी अगर मोटे तौर पे स्कूल अरे स्टूडेंट्स को देख लें तो 18 लाख एक साल में, 1 करोड़ 80 लाख 10 साल में, 18 करोड़ 100 साल में, हाँ मतलब करीब करीब एक सौ, एक सौ चालीस साल में सारे स्टूडेंट्स, अगर आज के स्टूडेंट्स के बाद कोई और स्टूडेंट नहीं होता है तो ये सबको कवर कर देगी। बहुत अच्छी बात है। अब इसकी जो एक और की हाईलाइट है और वो भी आपको सुन के अच्छा लगेगा, ये जो है ये इसमें इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट में लिखा है, नीचे लिखा है, ये गुजरात गवर्नमेंट के विद्या समीक्षा केंद्र के मॉडल को फॉलो किया जाएगा। कितना पढ़ा लिखा गुजरात, इतना बढ़िया स्टेट, उसके अभी तक हिंदुस्तान में 31 कैबिनेट मंत्री बने हैं एजुकेशन में, एचआरडी में, जिसमें हमारे, हमारी स्मृति ईरानी जी भी हैं जो उत्तर प्रदेश से हैं, इतनी वो, मतलब रफी अहमद किदवई साहब हैं, बड़े बड़े लोग हैं। लेकिन 31 में गुजरात का आज तक कोई भी एचआरडी मंत्री नहीं बना है। मैं सिर्फ कहना यह चाह रहा हूं कि गुजरात एक ऐसी स्टेट है जहां पे कारोबार, बिजनेस, इसकी तो बहुत कुछ है, लेकिन लिटरेसी रेट, लिटरेसी रेट वहां पे 82.4% है। उससे ज्यादा हिंदुस्तान की 14 और स्टेट में लिटरेसी रेट है, अगर ये कोई क्राइटेरिया है तो। केरल में 96.2% है। आप अगर गुजरात मॉडल को, क्योंकि एक मॉडल आजकल और चल रहा है वो दिल्ली मॉडल है जो केजरीवाल का, अगर आप उसको भी लेते हैं, लेकिन आपने को लगा कि नहीं गुजरात में जितनी अच्छी पढ़ाई होती है वो वैसी अच्छी पढ़ाई उस मॉडल को यहां आप रेप्लिकेट कर रहे हैं। अब आ जाएं दूसरी बात पे, कृषि सम्मान से कृषि अपमान का सफर। ये मैंने इसलिए बताया कि आज ही एक पेपर रिपोर्ट निकली है, उत्तर प्रदेश के रेफरेंस है और ये सारी स्टेट में लागू हो रही है, खास करके डबल इंजन सरकार जहां जहां। उत्तर प्रदेश में पीएम Kisan Samman Nidhi दो करोड़ पचासी लाख, 2.85 करोड़ किसानों को दी गई। 2.85 करोड़ की जब बात होती है तो ये Kisan Samman Nidhi समझ लीजिए साल में तीन किश्तों में मिलती है, चार चार महीने के इंटरवल पे, कुल 6000 मिलते हैं, दो दो हजार की तीन किश्तें मिलती हैं। अब यहां पे यह हुआ कि नहीं ये डेटा बहुत गड़बड़ है, उसका वेरिफिकेशन शुरू हुआ। दो करोड़ पचासी लाख में अभी तक वेरिफिकेशन एक करोड़ इकहत्तर लाख, वन करोड़ सेवेंटी वन लाख का वेरिफिकेशन हुआ है, एक करोड़ चार लाख का वेरिफिकेशन अभी बाकी है और इस 1.71 करोड़ के वेरिफिकेशन में अब तक 21 लाख लोग इनएलिजिबल पाए गए हैं। अच्छा, इनएलिजिबल कैसे पाए गए हैं ये जरा समझ लीजिए, कोई हेराफेरी इन डॉक्यूमेंट्स नहीं है। एक इनएलिजिबिलिटी का वो है कि हस्बैंड और वाइफ दोनों को ये पैसा मिल गया है। खैर, दूसरा ये है कि जो इनकम टैक्स देते हैं उनको भी ये मिल गया, जो कि इसकी क्राइटेरिया ये थी कि इनकम टैक्स वाले इसमें इनएलिजिबल होंगे। तो और सबसे ज्यादा इनएलिजिबल इसी कैटेगरी के लोग हैं। पहली चीज, ये तो आपने इसको बनाया था, आपने इसको डिजाइन किया था, आपके लेखपाल, आपके अधिकारियों ने इसको किया था, तो आ, मेरे हिसाब से ये कोई, अगर डॉक्यूमेंट किसी ने फोर्ज नहीं किया, डॉक्यूमेंट फोर्ज किया तो बात दूसरी है, तब तो बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए, वो तो कोई डॉक्यूमेंट फोर्ज करे। लेकिन अगर कोई किसान है और महज इस कारण कि वो इनकम टैक्स दे रहा है, उससे आप उससे उसमें लिखा है कि वसूली की जाएगी, तो उनसे आप ये पैसा वापस लें, ये मेरे ख्याल में बहुत ही अनुचित है। रेट्रोस्पेक्ट से ना करें। आज आपने को कहा, आपने कहा कि आज मैंने वेरीफाई कर लिया, आगे से आपको नहीं मिलेगा। क्योंकि एक चीज और जरा बताइए, जो इनकम टैक्स फाइल करता है उस इनकम टैक्स फाइल करने वालों को कुछ इंसेंटिव मिलना चाहिए या उसको पेनाल्टी मिलनी चाहिए? तुम इनकम टैक्स फाइल करते हो इसलिए हम तुम्हें नहीं देंगे, ये कहीं सुना है? क्योंकि क्या जो इनकम टैक्स फाइल कर रहा है, और अगर वो किसानी भी कर रहा है, मैं भी करता हूं, अगर वो किसानी भी कर रहा है तो क्या आपको यह लगता है कि इनकम टैक्स वाले के जो लागत आती है उसको अपने उत्पाद में वो कम होगी, उसकी उसकी लागत कम होगी, या वो अपना धान या अपना गेहूं ज्यादा महंगा बेच लेगा क्योंकि वो इनकम टैक्स दे रहा है? तो ये तो कुछ अजीब सी लॉपसाइडेड है। आप, मुझे ऐसा है कि इस, मुझे मेरे हिसाब से तो किसान किसान है, जो भी किसान उगा रहा है वो कितनी मेहनत का काम है अंदाज नहीं है शायद, ये जो हमारे नीति निर्धारित निर्धारित करते हैं। तीसरा, येदियुरप्पा जी को सत्यवादी होने का सर्टिफिकेट में हाई, हाई कोर्ट एक रोड़ा बन गया है। देखिए, वो बीजेपी में हैं और इसलिए वो सत्यवादी हैं, राष्ट्रप्रेमी हैं, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं, उनमें सारे गुण हैं। लेकिन यहां पे एक थोड़ा रोड़ा लगा दिया हाई कोर्ट ने। येदियुरप्पा जी को अभी बीजेपी ने अपनी पार्लियामेंट्री बोर्ड का सदस्य बनाया है, उनको चीफ मिनिस्टर पद से हटाया, क्यों हटाया, उससे पहले क्यों हटे थे, उससे पहले क्या क्या हुआ, तो मैं उसमें आप सब लोग जानते हैं येदियुरप्पा जी का पास्ट। अभी कल परसों में कर्नाटका हाई कोर्ट के जस्टिस सुनील दत्त यादव ने कहा, एक इनके पास केस था कि उसको केस रजिस्टर नहीं हो रहा था क्योंकि उसमें गवर्नर की सैंक्शन नहीं थी, तो उन्होंने कहा कि गवर्नर की सैंक्शन की कोई जरूरत नहीं है to register a case against a public servant. पहली चीज तो उन्होंने ये कही। दूसरा उन्होंने कहा, जस्टिस यादव ने यह कहा कि प्राइमा फेसी अगर कोर्ट को यह लगता है कि इसमें इतना मटेरियल है फॉर इन्वेस्टिगेशन तो उसको कोई इस गवर्नर के सैंक्शन की कहीं कोई जरूरत नहीं है। केस ये हुआ था कि 2021 में एक सोशल एक्टिविस्ट हैं टीजे अब्राहम, उन्होंने एक प्राइवेट कंप्लेन लॉन्च की थी येदियुरप्पा जी प्लस आठ, उसमें उनके फैमिली के भी बहुत लोग थे, जिसमें यह आरोप था कि उन्होंने एक बैंगलोर डेवलपमेंट अथॉरिटी में एक हाउसिंग प्रोजेक्ट की क्लियरेंस के लिए 12 करोड़ रुपए का घूस लिया है। यह कंप्लेन थी। स्पेशल कोर्ट ने जुलाई 2021 में इस कंप्लेन को रिजेक्ट कर दिया, मतलब इस पिटीशन को या इसको रिजेक्ट कर दिया गवर्नर, क्योंकि इसलिए रिजेक्ट किया कि गवर्नर ने सैंक्शन देने से मना किया था। गवर्नर ने कहा था कि हम ये sanction in chief, chief minister Yediyurappa ji के लिए नहीं देंगे, और इसलिए उस, उस, अ, स्पेशल कोर्ट ने इसको, इस कंप्लेन को एंटरटेन नहीं किया। हालाँकि स्pe-, स्पेशल कोर्ट ने कंप्लेन रिजेक्ट करते हुए यह ऑब्जर्व किया था कि इस कंप्लेन में सब्सटेंस है, इसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, पर चूँकि गवर्नर का सैंक्शन के अभाव में हम इसको डिसमिस कर रहे हैं। तो अब तो हाईकोर्ट ने कह दिया, अब तो वो होगा। जरा ये बताइए, क्या येदियुरप्पा जी की जाँच होगी? क्या येदियुरप्पा जी का इतना पास्ट रिकॉर्ड इतना अच्छा शुद्ध और साफ सुथरा है कि मतलब क्या बोला जाए उसके बारे में, एक ही शब्द निकलता है, वाह वाह भाई वाह येदियुरप्पा जी, आपके ऊपर भी आरोप लग रहा है, आप जैसे व्यक्ति के ऊपर। दूसरा एक चीज और सोचने वाली है कि वो जो गवर्नर साहब घूसखोरी जैसे चीजों में अगर प्रोटेक्ट कर रहे हैं और जाँच सैंक्शन नहीं दे रहे हैं, तो क्या उन गवर्नर साहब के उसके ऊपर भी कोई जाँच या कोई इस तरह का होना चाहिए? क्योंकि जो अगर, अगर ये आरोप है, और अभी आरोप है, मैं बार-बार कह रहा हूँ, और अगर ये प्रूव होता है कि हाँ इसमें कुछ वो था, तो आरोपी को या दोषी को प्रोटेक्ट करने वाला भी मेरे हिसाब से उतना ही दोषी है। और इस केस में गवर्नर साहब ने खास करके जो पब्लिक लाइफ में लोग होते हैं उनका तो और अबव बोर्ड होना चाहिए, उनका चरित्र, उनका चाल चलन तो मतलब बिल्कुल जिसको कहते हैं ना पानी की तरह आर पार होना चाहिए। लेकिन इस केस में गवर्नर साहब ने उनको बचाने की कोशिश साफ-साफ की है। Thank you so much.